दोस्तों, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की section 482 high court के इनहेरेंट पावर से रिलेटेड है, जिसका यूज करते हुए हाई कोर्ट कोई भी ऐसा ऑर्डर जारी कर सकता है जो किसी जुडिशियल कार्यवाही के दुरुपयोग को रोकने के लिए आवश्यक हो या किसी प्रकार से न्याय के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए जरूरी हो। जनरली जब किसी के अगेंस्ट कोई झूठी एफआईआर वगैरह होती है जिसको देखने से ही पता चलता हो कि वो झूठी है, तो ऐसी प्रोसेस को क्वेस यानी रद्द करवाने के लिए हाई कोर्ट में section 482 के अंतर्गत पिटीशन फाइल की जाती है। हमारे चैनल पर इसके संबंध में वीडियो भी पोस्ट किया हुआ है जिसमें बताया गया है कि किस टाइप के मामलों में एफआईआर या किसी क्रिमिनल प्रोसेस को रद्द करवाने के लिए हाई कोर्ट में पिटीशन लगाई जा सकती है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं अपने मैटर में कि मेरे खिलाफ झूठी एफआईआर हुई है या कोई क्रिमिनल प्रोसेस चालू की गई है जिसके झूठी होने के बारे में मेरे पास पुख्ता प्रूफ है। तो मैं बताता रहा हूं कि section 482 का यूज हर टाइप के केस में नहीं किया जा सकता, बल्कि जहां प्राइमा फेसी देखने से ही पता चलता हो कि एफआईआर झूठी है या उसमें फैक्ट ऐसे लिखे गए हैं जो पॉसिबल ही नहीं हो सकते, तभी हाई कोर्ट section 482 के अंतर्गत ऐसी एफआईआर या क्रिमिनल प्रोसेस को क्वेस करने का ऑर्डर देता है। इसी पॉइंट पर 26 अप्रैल 2022 को Supreme Court ने एक रिपोर्टेबल जजमेंट भी दिया है रथीश बाबू उन्नीकृष्णन वर्सेज स्टेट के मैटर में। आज के वीडियो में हम उसी जजमेंट से ये समझने की कोशिश करेंगे कि कौन से मैटर्स में section 482 की पिटीशन लगानी चाहिए और कौन से मैटर्स में नहीं। Supreme Court ने जिस मैटर में ये जजमेंट दिया उसके फैक्ट्स की बात करें तो उस मैटर में मजिस्ट्रेट कोर्ट ने चेक डिसऑनर के एक मामले में कॉग्निजेंस लेकर चेक जारी करने वाले व्यक्ति को समन इश्यू किया था, जिस पर चेक जारी करने वाली पार्टी ने हाई कोर्ट में क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की section 482 में पिटीशन फाइल करके रिक्वेस्ट करी कि उसके खिलाफ चेक डिसऑनर के लिए section 138 एनआई एक्ट में जो कार्यवाही की गई है उसको क्वेस किया जाए। दिल्ली हाई कोर्ट ने उस पिटीशन को रिजेक्ट कर दिया तो हाई कोर्ट के ऑर्डर को Supreme Court में चैलेंज किया गया। Supreme Court ने केस पर बारीकी से नजर डाली और फैक्ट्स पर गए तो सामने आया कि चेक इश्यू करने वाली पार्टी जिसने 482 CrpC की पिटीशन हाई कोर्ट में कार्यवाही को क्वेश करने के लिए पेश की थी, उसका कहना था कि जिस चेक के डिसऑनर पर मजिस्ट्रेट ने कॉग्निजेंस लिया है वो चेक किसी डेप्ट के बदले नहीं दिया गया था, इसलिए उस चेक के डिसऑनर के लिए मजिस्ट्रेट कॉग्निजेंस नहीं ले सकता।
जबकि स्टेट की तरफ से यह तर्क दिया गया था कि चेक डिसऑनर के मैटर में प्रिजम्पशन चेक जारी करने वाली पार्टी के खिलाफ होती है, इसलिए कॉग्निजेंस लिया जाना उचित है। अगर चेक जारी करने वाली पार्टी के पास कोई डिफेंस अवेलेबल हो तो वो अपना पक्ष कोर्ट की कार्यवाही के दौरान रख सकता है। ये मैटर एविडेंस का सब्जेक्ट है, इसलिए section 482 CrPC की पिटीशन फाइल करके प्रोसीडिंग को क्वेश नहीं किया जा सकता। इसके लिए Supreme Court ने कहा कि जब फैक्ट्स के आधार पर कोई विवाद हो तो उन फैक्ट्स पर दोनों तरफ से एविडेंस ली जाकर ही सच्चाई को तोला जाना चाहिए। जिन मैटर्स में केवल लॉ पॉइंट पर डिसाइड किया जा सकता है, जैसे लिमिटेशन वगैरह, तो ऐसे मैटर्स को क्वेश किया जा सकता है, लेकिन section 482 CrpC के पावर्स यूज करने में काफी सावधानी बरतनी जरूरी है। Supreme Court ने स्टेट ऑफ हरियाणा वर्सेस भजनलाल के मैटर में दिए हुए जजमेंट का रेफरेंस भी दिया, जिसमें कहा गया था कि हाई कोर्ट को अंतर्निहित शक्तियों का उपयोग करते टाइम बहुत ही संयम और सावधानी से काम लेना चाहिए और केवल असाधारण मामलों में ही किसी क्रिमिनल कार्यवाही को रद्द करने का आदेश देना चाहिए। कोई भी ऐसे आरोप या मामला जिसके विषय में दोनों पक्षों से एविडेंस लेकर ही सच सामने आ सकता हो, ऐसे मैटर्स में एफआईआर या कार्यवाही को क्वैश यानी रद्द नहीं करना चाहिए। विवाद जब तथ्यात्मक हो तो इनहेरेंट पावर्स को यूज करके उस प्रोसेस को क्वैश कर देना न्याय के लिए उचित नहीं होता। जहां किसी लॉ पॉइंट पर कंप्लेंट हो ही नहीं सकती या कंप्लेंट को देखने से ही पता चल जाता है कि वो झूठी है, तो ही हाई कोर्ट को इनहेरेंट पावर यूज करना चाहिए, अन्यथा नहीं। दोस्तों, काफी बार ऐसा होता है कि हमारे खिलाफ कोई कंप्लेंट या एफआईआर होती है, हो सकता है वो झूठी भी हो और हमारे पास उसे झूठा प्रूव करने के लिए पर्याप्त एविडेंसेस भी हों। ऐसे में हमारे एडवोकेट हमें सलाह देते हैं कि हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल करके उस कार्यवाही को क्वेश करवा लेना चाहिए, लेकिन कोई क्रिमिनल प्रोसेस को क्वेश करवाने के लिए ग्राउंड्स लिमिटेड होते हैं और अगर आपके केस में स्थिति एकदम क्रिस्टल क्लियर हो या किसी लीगल इश्यू पर आप ऐसी पिटीशन फाइल करना चाहते हैं तब तो ठीक है, लेकिन हर किसी मैटर में हाई कोर्ट कार्यवाही को क्वेश नहीं करता और ये सही भी है। उम्मीद है Supreme Court का ये वर्डिक्ट आपको समझ में आया होगा। दोस्तों, आपके और कोई लीगल सवाल हो या आप अपने किसी मैटर पर डिस्कस करना चाहते हैं तो आप हमारे लीगल एक्सपर्ट से बात करने के लिए स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों पर कांटेक्ट करके कॉल बुक भी करवा सकते हैं। ऐसी ही जानकारियां आपको रेगुलर मिलती रहें, इसके लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी हमारे चैनल vidhan ka gyan को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस कर दें। नए लीगल टॉपिक के साथ जल्दी ही मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।